Chhatarpur के जंगलों में पुलिस अभी भी खाक छान रही है और shraddha murder case में गुत्थी को सुलझाने के लिए चप्पे चप्पे पर अब तलाशी अभियान भी पुलिस टीम का चल रहा है। और इसी तरह से कई जीवों के अवशेष जबकि इन जंगलों में पड़े हुए हैं, लेकिन पुलिस ये तलाशने की कोशिश कर रही है कि जिस केस से जुड़ी वो जानकारी हासिल करना चाहती है, क्या वो अभी सबूत यहाँ इस जंगल में मिल सकते हैं। कई ऐसे पुलिस ऑफिसर्स की टीम है जो लगातार दिन रात अब इन पूरे इलाकों में छानबीन में जुटी हुई है। हालांकि अभी वो आधिकारिक तौर पर किसी भी तरह का बयान देने से बच रहे हैं, लेकिन जो बात सामने आ रही है उस जंगल में कि इस जंगल के कोने कोने के इलाके को छान लेना चाहती है, क्योंकि यहां पर ऐसी कई जीवों के अवशेष और देखे जा सकते हैं इस जंगल में। लेकिन पुलिस को आशंका यह है कि क्या कहीं shraddha के कुछ शरीर के टुकड़े इसी जंगल में अभी और मौजूद तो नहीं है। कई जगह इस तरह से पॉलीथीन बंधी हुई फेंकी गई है और आशंका यह है कि क्या इसी तरह की कोई पॉलीथीन का इस्तेमाल करके वो शरीर के अवशेषों को इन जंगल में फेंकता तो नहीं रहा है, क्योंकि shraddha murder case में आफ्ताब ने अपना जुर्म कबूल किया है और ये जानकारी पुलिस को दी है कि वो इसी जंगल में shraddha के शरीर के टुकड़ों को लाकर फेंकता रहा है। जहां पर भीतर और पुलिस की टीम मौजूद है, वहां चलने की कोशिश करते हैं। किन किन जगहों पर पुलिस पहुंची है, क्या वो मोबाइल फोन तलाश रही है, क्या किसी और चीज को इस पूरे इलाके में उसने छुपाने की कोशिश की है। इस पूरे इलाके में जाकर के हम यही छानबीन करने की कोशिश करेंगे। लगी हुई है लग रहा है, है ना?
क्या करें सर?
कुछ अभी रात भर में मिल पाया है क्या?
नहीं सर।
रात में भी कुछ नहीं मिला, अभी सुबह से फिर कुछ नहीं, लेकिन वो हम देख करके आए। अब वो क्या हुआ होगा कि उसने फेंका, अगर अंदर अंदर भी होगा तो अब जानवर तो कहीं से भी उठा के कहीं भी घूम जाएंगे ना अवशेषों को, पॉलीथीन फाड़ रहे होंगे, ये कर रहे होंगे, तो हमको वो दिखाई दिया।
हम्म
नहीं दिख रहा है क्या ये? इसको शूट कर लो। मतलब अब इस घने जंगल में तो कई तरह के प्राणियों के अवशेष ऐसे मिल सकते हैं, है ना, कई जीवों के, लेकिन ये किस प्राणी का है ये तो अब आप जैसे एक्सपर्ट्स लोग ही और थोड़ा सा जान पाएंगे।
हम्म। अभी मैं भी फोटो खींच के आया था पीछे से।
अच्छा, तो ऐसे कई और ऐसे अवशेष पड़े मिल रहे होंगे ना यहाँ वहाँ। हाँ, ये इस तरह से ये अब उसने भी क्या किया होगा कि पत्थर की आड़ में कहीं पर ऐसे छुपाने की कोशिश किया हो अगर, तो ऐसे ही टुकड़े पड़े होंगे कई जगह।
मैं भी, हाँ मैं भी उधर से देखते हुआ आया, पूरा चेक करता हुआ।
अच्छा, इस रास्ते से ही उसने रास्ता तो आफ्ताब ने यही बताया था, वो आया तो यहीं से था, क्योंकि उस दिन भी जब हम आए ना आफ्ताब के साथ में, जब आपकी टीम लेकर आई थी, तो उसने रास्ता यही बताया था, आए यहीं से थे। आप उस दिन टीम के साथ थे नहीं परसों के दिन में नहीं?
नहीं नहीं, हम नहीं थे।
अच्छा, यादव जी लेकर के आए थे उनको।
हम तो सुबह 6 बजे आए आज।
अच्छा, तो आप ही की टीम है दिल्ली पुलिस की और फॉरेंसिक के लोग?
दिल्ली दिल्ली पुलिस दिखाते हुए काम।
क्या सुबह से कुछ मिल पाया?
कुछ नहीं मिला,
मोबाइल का भी सर्च यही कर रहे हैं शायद।
कुछ नहीं मिला सर, सुबह से वही चेक कर रहे हैं हम।
चलो हम भी देखते हैं वहाँ और क्या क्या हो सकता है।
पुलिस की टीम लगातार यहां छानबीन में जुटी हुई है और चप्पे चप्पे को खंगाला जा रहा है कि क्या कहीं कोई और सुराग हाथ लग सकता है, क्योंकि shraddha के शरीर के कई टुकड़े करके उसने छतरपुर के इसी जंगल में फेंका था। एक तरफ मेहरौली, दूसरी तरफ छतरपुर और बीच में यह घना बियाबान जंगल है और यही पुलिस की टीम लगातार तफ्तीश में जुटी हुई है। अपने वीडियो जर्नलिस्ट साथी दिनेश नागर के साथ मैं प्रशांत चौरहे, न्यूज़ 18 इंडिया, छतरपुर, दिल्ली।